नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में। दोस्तों, राजस्थान सामान्य ज्ञान की सीरीज में हम लोगों ने 2100 तक के प्रश्नों को देख लिया है। अगर इसे आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके इसे आप देख सकते हैं। और ये राजस्थान के किसी भी इम्पोर्टेंट एग्जाम में रोल प्ले कर सकता है, तो इसे शुरू से लेकर लास्ट तक आप ज़रूर देखिए। I hope कि आपके लिए ये उपयोगी हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। राजस्थान भू क्षेत्र में लंबाई की दृष्टि से राजस्थान से गुजरने वाले निम्नलिखित राजमार्गों का सही आरोही क्रम क्या है? तो राइट आंसर जो है ऑप्शन सी, राष्ट्रीय राजमार्ग three one hundred fourteen seventy nine eighty nine ये है। अगला प्रश्न, राजस्थान में लिग्नाइट कोयला उत्पादन के प्रमुख क्षेत्र हैं। Right answer option D, Kapuri, Merta और बरसिंहसर। अगला प्रश्न, राजस्थान राज्यपाल की अनुपस्थिति में उसके दायित्वों का निर्वहन कौन करता है? राज्यपाल के न रहने पर, तो राइट आंसर ऑप्शन सी, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधिपति। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए दिए हुए दो वक्तव्यों पर जो है विचार करना है, स्टेटमेंट दिया गया है और इसमें क्या सही है क्या गलत है यही चीज़ इसमें बताना है। तो कथन कर रहा है कि राज्य का राज्यपाल अपने पद पर राष्ट्रपति की इच्छा प्रयत्न ही रहता है और कारण है कि राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा जो है होती है। तो नहीं, ऐसा नहीं है, प्रधानमंत्री के द्वारा जो है नहीं की जाती है, मगर स्टेटमेंट ए सही है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी में है। Sorry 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 option C नहीं है, ऑप्शन ये भी नहीं होगा, ऑप्शन इसका डी सही होगा। यहाँ पे राइट आंसर नहीं है, ये ये गलत है, इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी, अनुच्छेद एक सौ छप्पन, राज्यपाल की नियुक्ति ये योग्यता है। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के बारे में जो है निम्नलिखित कथनों पर जो है विचार करना है, इसमें क्या सही होगा?
यहाँ पे स्टेटमेंट जो है दिया हुआ है। तो इसमें जो दो नंबर दिया है कि राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति द्वारा जो है की जाती है, सही है। अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय को कुछ लेख जारी करने का अधिकार भी है, ये भी राइट है। और जो है भारतीय संविधान के प्रावधानों के तदनुसार दो या दो से अधिक के राज्यों के लिए जो है एक ही उच्च न्यायालय ये उच्च न्यायालय का गठन जो है किया जा सकता है। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए में है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि राज्य मंत्री परिषद की जवाबदेही होती है। राज्य मंत्री परिषद जो है किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो राज्य विधानसभा के प्रति जो है रिस्पॉन्सिबल होता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, अधोलिखित राज्य सचिव में स्थिर स्थित पदों को जो है नीचे दिए गए कूट की सहायता से जो है पद सोपानीय क्रम यानी कि उच्च से जो है निम्न की ओर जो है करना है, नियोजित करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें जो दिया हुआ है, तो इसमें जो दिया हुआ है पहले सचिव, वरिष्ठ सचिव, फिर उप सचिव, फिर सहायक सचिव, इस तरीके से होगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि अधोलिखित में से कौन सा कार्य जिलाधिकारी जिलाधीश का जो है नहीं है? तो आय का एकत्रीकरण करना ये जिलाधीश का कार्य नहीं है। अगला प्रश्न है कि बलवंत राय मेहता समिति थी, बलवंत राय मेहता जो है कि समिति किस लिए थी? तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम के लिए जो है बनाई गई थी, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संवैधानिक अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के बारे में तिहत्तरवें संशोधन द्वारा जो है जोड़ा गया था? तो दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ओ, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था है, पंचायती राज व्यवस्था क्या है? तो ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, राज्य विधानसभा के बारे में अधोलिखित पर जो है विचार करना है।
तो इसका समय पाँच वर्ष का होता है, ये भी सही है। इसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता नहीं, मुख्यमंत्री जो है नहीं करता है। इसका जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है, ये भी सही है। और राज्यपाल को इसके विघटन का जो है अधिकार है, ये भी सही है। तो स्टेटमेंट एक, तीन और चार सही है, ऑप्शन डी में है एक, तीन, चार। आगे देखते हैं, यहाँ पे सूची एक और सूची दो दी गई है और उसमें बताना है कि आ, कौन सा कूट जो है सही है। तो इसे देखिए, सूची एक से जो है सूची दो को मिलाना है। तो इसमें राइट आंसर जो है ऑप्शन ए दिया हुआ है, यानी कि जय नारायण व्यास जो है ये जोधपुर जैसलमेर रिलेटिव है। इसके अकॉर्डिंग जो है मिला लीजिएगा आप। आगे देखते हैं, इसमें भी सूची वन सूची टू करके दिया हुआ है। एक तरफ खनिज दिया हुआ है, एक तरफ खनिज क्षेत्र दिया हुआ है, कहाँ कौन है। तो पन्ना टिक्की बढ़ बोर में ही स्थित है और तामड़ा राजमहल बागेश्वर मैग्नीज लीलवानी में है। तांबा कोहन भोगनी ये सभी जो है सीक्वेंस में ही हैं। एक दो तीन चार, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक क्षेत्र के विभिन्न वित्तीय संगठनों रिको, आरएफसी, राजसीको आदि द्वारा जो है आंकलित औद्योगिक संभावनाओं के आधार पर ए श्रेणी में राजस्थान के कौन से जिले जो है सम्मिलित किए गए हैं? तो जोधपुर, पाली, अजमेर, अलवर को शामिल किया गया है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जनसंख्या प्रवृत्तियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? नीचे नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग जो है आ, करके इसमें आंसर देना है। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन बी है, दो और चार। अगला प्रश्न है, राजस्थानी संस्कृत में जानोटन है। राजस्थान संस्कृत में जो है जनोटन क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी, वर पक्ष की ओर से दिए जाने वाला भोज जनोटन कहलाता है। अगला प्रश्न है, भील जनजाति में कछाबू कौन पहनता है? भील जनजाति में तो महिलाएं पहनती हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या है? ओलंदी क्या है? तो नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री को जो है ओलंदी कहा जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, चंदू जी का गाढ़ा तथा डो बोडी गामा स्थान किसके लिए विख्यात है? तो तीर कमान निर्माण के लिए विख्यात है ये, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, बल्लिया आभूषण कहाँ पहना जाता है? हाथ में पहना जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, अमरावती स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? तो सातवाहन के समय में, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, 1873 में जो है भरत, भरत स्तूप की स्थापना खोज जो है किसने की थी? तो कलिंगम ने की थी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में दानचंद चोपड़ा की हवेली कहाँ स्थित है? तो सुजानगढ़ में, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, मांडू के प्रसिद्ध किले का निर्माण किसने कराया था? मांडू के प्रसिद्ध किले का निर्माण जो है किसने कराया था? तो हुसैन शाह ने कराया था, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, भीलों में छेड़ छेड़ा फाड़ना क्या होता है? तो तलाक, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस महाराजा के दरबार में 22 कवि, 22 ज्योतिषी, 22 संगीतज्ञ और जो है 22 विषय विशेषज्ञ के रूप में गंधर्व बाईसी विद्यमान थे? तो Maharana Pratap, Maharaja Pratap, sorry, option A. अगला प्रश्न, निमाड़ी एवं रांगड़ी किस बोली की विशेषता है? मालवी की, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? अलखिया संप्रदाय की लालगिरी ने, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, जयपुर में रामप्रकाश थिएटर थिएटर की स्थापना किस महाराजा के काल में की गई थी? ऑप्शन बी महाराजा राम सिंह द्वितीय के समय में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो अलवर और भरतपुर का है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, बालिंद जी के गुरु कौन थे? तो दादू दयाल जी थे, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, जाहर पीर के नाम से कौन से लोक देवता को जाना जाता है? गोगा जी को, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, अलवर क्षेत्र की लोक देवी के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है?
तो जिलानी माता को ही, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, प्रबंध कोश नामक पुस्तक का लेखक कौन है? राजशेखर, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, बागौर एवं तिलवाड़ा नामक स्थान मुख्यतः निम्न काल से संबंधित है, किससे संबंधित है? तो मध्य पाषाण काल से। अगला प्रश्न, निम्न में से निम्न में से आमेर के किस शासक ने सर्वप्रथम मुगलों के साथ संधि की थी? तो भारमल ने, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, मेवाड़ एवं मारवाड़ की संयुक्त सेना मुगलों के द्वारा कहाँ पराजित की गई थी? कहाँ पराजित की गई थी? तो देवारी 1680। अगला प्रश्न, निम्न में से किसने अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह नोडल यानी कि जनवरी 1681 में घोषित किया था? तो शहजादा अकबर, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित जोड़ों में कौन सा एक जो है सही मेल नहीं खाता है? तो राजचंद्र सेन भाटी ये नहीं है। अगला प्रश्न है, यहाँ कुछ युद्धों की सूची दी गई है जो मध्यकालीन भारत में लड़े गए थे, कौन से हैं? सीक्वेंस बताना है। तो सबसे पहले समेल, उसके बाद धर्मत का युद्ध, फिर जो है सामूगढ़ का युद्ध, फिर देवराई का युद्ध। चार दो तीन एक, चार दो तीन एक, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, ढोला मारूरी बात किसके द्वारा लिखी गई थी? तो खुशाल चंद के द्वारा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, कवि सूर्यमल मिश्रण ने अपनी पुस्तक वीर सतसई किस भाषा में लिखी है? तो डिंगल भाषा में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, आत, आतर्कीन आ, अतार, अतारकीन का दरवाजा स्थित है, तो ये नागौर में स्थित है, नागौर ऑप्शन डी में है। अगला प्रश्न, किलो के निम्नलिखित जोड़ों में से किसे तारागढ़ किलो के नाम से जाना जाता है?
तारागढ़ किले के नाम से जाना जाता है तो बूंदी एवं अजमेर के दुर्ग को, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, काजी हमीदुद्दीन सुहरावर्दी को जो है किस स्थान पर सर्वप्रथम काजी बनाया गया था? नागौर में, option A, sorry option A. अगला प्रश्न, चौरासी खंभों की छतरी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है असत्य है? असत्य है तो ऑप्शन ए ही असत्य है। इस छतरी का निर्माण राव विष्णु सिंह के काल में राव देवा द्वारा कराया गया था, यही रॉन्ग है, बाकी सभी सही है। अगला प्रश्न, विनायका हथिया गोड़ एवं कोलवी की प्रसिद्ध बौद्ध गुफाएं किस जिले के अंतर्गत स्थित हैं जो कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? तो झालावाड़, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध स्मारक सुनहरी कोठी स्थित है, तो ये टोंक में स्थित है, ऑप्शन सी सुनहरी कोठी। तो दोस्तों जो है पचास प्रश्न कंप्लीट हुए। I hope कि मैंने आपका अधिक समय जो है नहीं लिया होगा। आप लोगों ने यहाँ तक देखा उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। इस सीरीज में जो है टोटल सत्ताईस सौ अड़तालीस क्वेश्चन जो है सम्मिलित किए गए हैं, जो कि आपके राजस्थान के किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो ये पूरी पीडीएफ ई बुक जो है अगर आप लेना चाहते हैं तो मात्र पच्चीस रुपया जो है पे करके जो है आप ले सकते हैं। आ, मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ के वहाँ से जो भी इंफॉर्मेशन होगी आपको मिल जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए, तब तक के लिए धन्यवाद।